ये जो फोन नामक बला है ना, इसने जीना हराम कर रखा है। हेलो, हाँ जी सर, हाँ हाँ, पूरे तीन दिन के लिए फ्री करवा दिया अपन ने। हाँ, Aarambh Batch पूरा तीन दिन के लिए सभी के लिए ओपन करवा दिया अपन ने। कैसे करना है? अच्छा, आप बच्चों को बोलते हैं ना, नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक डली हुई है, वहां से देख ले, वहां पे क्लिक कर देंगे तो वहां से आपको तीन दिन के लिए Aarambh Batch मिल जाएगा। चलो ठीक है सर, ओके थैंक यू। अरे यार और फोन आ गया। हेलो, हाँ बस एक रिकॉर्डिंग हो रही है अभी, बस पांच मिनट में फ्री होकर आता हूं मैं। ओहो, इतने मैसेजेस, क्या होगा, कैसे काम होगा? यही समस्या तुम्हारे जीवन में भी चल रही है ना, मुझे पता है। ये जो फोन नामक बला है ना, इसने जीना हराम कर रखा है। सर फोन को हाथ नहीं लगाएंगे तो पढ़ाई कैसे करेंगे? लेकिन सबसे ज्यादा Distraction जो है वो ये फोन ही पैदा करता है। हर थोड़ी देर में कहीं ना कहीं से मैसेज, कहीं ना कहीं से फोन, और अगर कुछ नहीं होता तो हमारा खुद का मन हो जाता है उसे हाथ लगाने का। और जब जब हाथ लगाते हैं फोन को, तब तक समय बर्बाद ही होता है। फोन यूज करने से, इंस्टाग्राम, फेसबुक, अलग-अलग ऐप यूज करने से केवल और केवल हम हमारे समय का नाश कर रहे हैं। और फिर बोलते हैं हम कि सर हमारा कंसंट्रेशन नहीं बन पा रहा है, सर हमें Distraction हो रहा है, सर मैं ओवर थिंकिंग कर जाता हूं, तो सर मैं कैसे बचूं इन सबसे? होगा, बिल्कुल होगा Distraction, ऐसे बनेगा डॉक्टर तू। एक छोटे से फोन के डब्बे के पीछे बिल्कुल जीभ लबलबा जाती है, बह जाते हो उसके पीछे। तो सर क्या करें सर, कैसे बचे इससे? सर मैं पढ़ने बैठा था, मैं Doubtnut की ऐप पे एक आपकी क्लास देख रहा था, क्लास देखने के बाद में मैंने सोचा कि एक छोटा सा वीडियो देख लेता हूं कहीं और। मैं चले गया यूट्यूब पे, बस वहां जाकर खो गया मैं। वहां पर मैंने एक छोटा वीडियो देखा, फिर उसके अंदर और बड़ा वीडियो देखा, और उसके बाद में यूट्यूब दिखाता चले गया और मैं देखता चले गया। सर मैं इंस्टाग्राम चला रहा था, थोड़ा नीचे मैंने स्क्रॉल करा और स्क्रॉल करते करते आधा घंटा बीत गया, समझ नहीं आया मैं क्या करूं। फिर उसके बाद में अचानक से जब होश आता है तब अपने आप को संभालते, तब ऐसा लगता है अरे इतना समय मैंने बर्बाद कर दिया, चलो फिर से पढ़ना शुरू करते हैं। और फिर उस समय अपने मन में यही गलाल दे जाता है, या हमारे मन में ऐसे ही पीड़ा आ जाती है कि सर समय बर्बाद कर दिया मैंने। तो सर ये Distraction से मैं कैसे बच सकता हूं या इसका समाधान कैसे हो सकता है, उसी के ऊपर आज हम चर्चा करने वाले हैं। सर अगर इसे छोड़ दे, है ना, ये फोन क्या है, ये फोन एक ऐसी बला है, अगर मैं इसे छोड़ दूं तो मेरा जीवन नहीं बीतेगा, और इसके ज्यादा पास जाता हूं तो जीवन बर्बादी की कगार पे पहुंच रहा है। तो कैसे इस Distraction से पार पाया जाए, और साथ ही साथ सर ये जो ओवर थिंकिंग से Distraction होता है इससे कैसे बचा जाए।
इन सभी सवालों का जवाब आज ही इस सेशन में हम जानने वाले हैं। मैं हूं आपका अपना शुभम पालीवाल, एसपी सर। अगर आप इस यूट्यूब चैनल पे नए हैं बेटा तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लेना, है ना, क्योंकि हम NEET से जुड़ी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, मोटिवेशनल वीडियोस और क्लासेस तो 12 बजे रोज चल ही रही है। तो आपको पूरा पैकेज NEET 2023 और 24 के लिए यहां से मिलने वाला है। तो हम सेशन की शुरुआत करते हैं। हम शुरुआत करते हैं, Distraction क्या होता है। काश मैं डॉक्टर बन जाऊं, डॉक्टर बन जाऊंगा मैं तो मैं बहुत अमीर हो जाऊंगा और उसके बाद में हम लोग कहीं बड़ी जगह बड़ा घर ले लेंगे, एक बड़ी गाड़ी होगी। हाँ, ऐसा भी, यही सब ख्याल मन में आते हैं पढ़ते वक्त। अगर मैं एक छोटी सी स्टडी की बात करूं, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में यह स्टडी किया गया है कि आप कितना भी बेहतरीन कंसंट्रेशन से पढ़ते हो या आप कुछ भी कंसंट्रेशन से कोई भी काम करते हो, मैं ये नहीं बोल रहा हूं केवल पढ़ाई कर रहे हो, आप पिक्चर भी देख रहे हो या आप कहीं घूम भी रहे हो, तो हर, हर 30 से 35 सेकंड के अंदर अंदर आपका दिमाग जो है वो जो आप कर रहे थे उससे आपको भटका देता है। आप जो कर रहे हो उसके अलावा दूसरे ख्याल मन में आने लग जाते हैं। आप अगर कहीं बाहर भी घूम रहे होंगे तो ती-, थोड़ी देर में घूमोगे फिर मजा आएगा, फिर थोड़ी देर में ख्याल आएगा अरे यार मैं पढ़ लेता हूं। पढ़ रहे हो तो तब ख्याल आता कि सर मैं और कुछ कर लेता हूं। पढ़ते वक्त दिमाग जो है इधर उधर घूमने लग जाता है। तो ये केवल तुम्हारे साथ नहीं हो रहा है, ये सबके साथ होता है, ये हमारे साथ भी होता है, ये इस दुनिया में हर एक मनुष्य के साथ हो रहा है। हम यहां पढ़ाते रहते, कभी कभार मन में पढ़ाते पढ़ाते और कुछ ख्याल आ जाते हैं। तो ये सब क्यों होता है, है ना, तो या ये सब क्या होता है ये समझना होगा हमें। तो इसके पीछे की अगर तुम समस्या समझ जाओ तो तुम इसका समाधान जरूर ढूंढ लोगे। तो अब हम दो समस्याओं के ऊपर आज बात करने वाले हैं। हम बात करेंगे पहली समस्या जो कि अभी मैंने आपको बताया, एक छोटी सी बला जिसे हम कहते हैं मोबाइल, और एक बात करेंगे हम ओवर थिंकिंग पर। तो ये दोनों चीजें क्या होती है ये हम समझते हैं। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे ओवर थिंकिंग से, क्योंकि ये छोटी चीज है, मोबाइल बहुत बड़ा टॉपिक है। तो ओवर थिंकिंग, जैसे हम जब भी पढ़ने बैठते हैं तो जैसे अभी मैंने आपको बताया बेटा, हर थोड़ी देर में आपके मन में कुछ ना कुछ ख्याल आएगा, तो बस उसी को ही हमें काबू करना है। इस ओवर थिंकिंग से बचना है हमें। और ओवर थिंकिंग क्या होती है सबसे पहले यह भी समझना होगा हमें। हम अगर क्वेश्चन कर रहे हैं और क्वेश्चन के बारे में ज्यादा सोच रहे हैं तो वो ओवर थिंकिंग नहीं है, लेकिन हम पढ़ाई के अलावा इस दुनिया में कुछ भी सोच रहे हैं, यह अभी समय है, यह समय है जो तुम्हें पढ़ाई में अपने आप को झोंक देना है। तो अगर आप पढ़ाई के अलावा और कुछ भी सोच रहे हो इस दुनिया में तो वो सब ओवर थिंकिंग है, सब कुछ उसके अलावा। पढ़ाई के अलावा सर मैं ये सोच रहा हूं कि मेरे को कॉलेज कौन सा मिलेगा, वो भी ओवर थिंकिंग है। मेरे NEET में कितने नंबर आ जाएंगे, मेरे NEET में नंबर आ जाएंगे तो मेरे को, मैं वहां कोई से फलाने कॉलेज में पहुंच जाऊंगा, मैं वहां पे बढ़िया पढ़ाई करूंगा, वो भी ओवर थिंकिंग है। आगे पढ़ने के बाद क्या करना है वो भी ओवर थिंकिंग है। सब कुछ ओवर थिंकिंग है, केवल और केवल पढ़ाई। पढ़ाई के बारे में अगर आप सोच रहे हो, करना कितना है, कब पढ़ना है और उसकी स्ट्रैटेजी बना रहे हो सोचते समय, तो वही आपकी प्रॉपर थिंकिंग होगी।
तो सबसे पहले डेफिनेशन पता होनी चाहिए हमें कि ओवर थिंकिंग क्या होती है, ठीक है। तो डेफिनेशन मुझे सम-, लगता है आपको समझ में आ गई। दूसरी डेफिनेशन, मोबाइल। मोबाइल क्या है सर? सर मोबाइल, जैसा अभी मैंने आपको परिभाषा भी मोबाइल की बता भी दी है ना, कि ये एक ऐसी बला है कि इसके जितने करीब जाओगे उतना ये दुखदाई बना देती है, और इससे जितना दूर आओगे तो उसके बा-, बिना रहा भी नहीं जाता। तो क्या करे सर इसका, है ना। तो इन दोनों का अब हम सॉल्यूशन जानना शुरू करते हैं। हमें पता चल गया है कि मोबाइल और ओवर थिंकिंग में क्या डिफरेंस है और इससे हम अब देखते बच कैसे सकते हैं। तो सबसे पहली समस्या ओवर थिंकिंग से कैसे बचना है। जब भी पढ़ो, जब भी पढ़ो बेटा, तो 100% बात है कि आपका मन कहीं ना कहीं भटकेगा, तो उसे खींच खींच कर वापस लाओ, खींच खींच कर वापस लाओ। जहां पढ़ने बैठते हो वहां हर एक जगह लिख लो NEET 2023 या NEET 2024 के लिए मैं पढ़ाई कर रहा हूं, मैं जेई के लिए पढ़ रहा हूं, मैं जो भी एग्जाम है मेरी उसके लिए मैं पढ़ रहा हूं, और उस एग्जाम को मेरा क्रैक करना ही अल्टीमेट गोल है। तो जहां जहां पढ़ रहे हो हर जगह लिख दो NEET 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 JEE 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 NEET 2023 24, हर एक कॉपी जो भी कॉपी यूज करते हो उसके ऊपर लिख दो NEET 2023, ताकि जब भी पढ़ने बैठो, जब भी इधर उधर की बातें मन में आए तो दिखे हाँ यार नहीं, मेरा मेन गोल है NEET, इसके अलावा और कुछ भी नहीं। साथ ही साथ अगर आप पढ़ रहे हो, आपको और ऐसा लगता है कि नहीं सर मैं ज्यादा बहक जाता हूं, तो उसके लिए आप छोटी-छोटी टेक्निक्स भी यूज कर सकते हो। यार भारत देश के वासी हो तुम, है ना। हमारे देश में, हमारे देश ने ये प्रूव करा है, हमारे देश में इससे पहले संत रहे हैं, मुनि रहे हैं, ऋषि रहे, जो तपस्या करते थे और वो दिन नहीं कुछ कुछ महीनों और कुछ कुछ साल तक बिना हिले डुले एकाग्र अवस्था में बैठते थे। तो वह तुम्हारे वंश, वंशज है, तो तुम उनके, सॉरी, तुम उनके वंशज हो बेटा, तो तुम भी कुछ ना कुछ तो बढ़िया कर ही सकते हो। भले ही दिन महीने नहीं, लेकिन कुछ घंटे कुछ मिनट तो एकाग्र होकर एक साथ पढ़ाई पर ध्यान जरूर दे सकते हो। और ये चीजें अगर आपको ऐसा लगता है कि सर मैं बहुत ज्यादा ओवर थिंकिंग करता हूं, तो वो होगा, वो धीरे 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 आपको उसे कम करना होगा। और हर थोड़े दिन में या हर थोड़ी देर में अपने आप को समझाओ कि नहीं मुझे पढ़ना है, पढ़ाई पर ज्यादा ध्यान देना है, ये प्रॉब्लम अपने आप धीरे धीरे कम हो जाएगी। अब दूसरी बड़ी समस्या पे आते हैं हम, क्या थी? Mobile phone. Mobile phone में आपको क्या करना है इस बात पर जरा ध्यान देना। <clears throat> Mobile phone में आप अगर कोई भी, मैं जरूरी नहीं आप Doubtnut की ऐप से ही पढ़ रहे हो, आप कोई भी ऐप से पढ़ रहे हो, लेकिन जब उस ऐप से पढ़ो तो उस ऐप में पढ़ने के बाद में जब भी आपका मन करे, जब भी मन, आपका मन करे कि नहीं मैं थोड़ा यूट्यूब, थोड़ा फेसबुक, थोड़ा इंस्टाग्राम खोल लेता हूं, तो अपने मन को याद दिलाओ कि ये बुरी चीज है, इसकी तरफ नहीं जाना है, क्योंकि मैं इसमें ऑलरेडी बहुत ज्यादा समय वेस्ट कर चुका हूं।
अगर आपको ऐसा लगता है कि आप YouTube थोड़ा तो चलाएंगे या Instagram थोड़ा तो चलाएंगे, Facebook थोड़ा तो चलाएंगे, तो उन लोगों को फॉलो करो जो आपको मोटिवेट करते हो, है ना। मुझे पता है मोटिवेशन इंटरनल होता है, अंदर से जब तक मोटिवेशन नहीं आएगा तब तक हम किसी भी एग्जाम में फोड़ नहीं सकते। लेकिन अगर, लेकिन अगर आप कुछ एक्सटर्नल मोटिवेशन चाहते हो YouTube वगैरह से, Facebook से, Instagram से, तो केवल उन लोगों को फॉलो करो या उनके वीडियोस देखो जो आपको मोटिवेट करते हो। और ऐसा नहीं केवल वीडियो ही देखे जा रहे, दिन में एक या एक दो दिन में एक वीडियो से ऊपर आपकी लिमिट नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा आप दूसरी किसी भी वेबसाइट पे कहीं पर भी कोई भी Distraction चाहते हो तो बस इतना ध्यान रखो कि वो मोबाइल की स्क्रीन पे जो तुझे जिंदगी दिखाई दे रही है वो असल जिंदगी नहीं है, वो असल जिंदगी नहीं है। उस जिंदगी के पीछे की असलियत वो कभी तुम्हें मोबाइल स्क्रीन पर दिखाने वाला नहीं है, है ना, या दिखाने वाली नहीं है जिसका भी वीडियो तुम देख रहे हो, इस बात की गारंटी। ठीक है, आजकल वो बहुत चल रहा है, कुछ शॉर्ट शॉर्ट वीडियोस चलते रहते हैं, तो बेटा वो जो शॉर्ट वीडियो जो तुम्हें इतनी सी फ्रेम में, ऐसा समझो कि मैं यहां पर खड़ा हुआ हूं और मेरे इतनी सी फ्रेम में तुम्हें कैमरा दिखाई दे रहा है। अब भले मेरे यहां पे कचरा पड़ा हुआ हो, यहां पर कुछ हो, यहां पर टूटी दीवारें हो, कुछ भी, लेकिन इतना तुम्हें अच्छा दिख रहा है, तुम्हें अरे वाह मजा आ गया, इतने में ही तुम्हें मजे आ रहे हैं। बाकी उसके अलावा आसपास क्या हो रहा है वो तुम्हें कुछ दिखाई नहीं दे रहा और वह तुम सच्चाई कभी जान भी नहीं पाओगे। ठीक है, फिल्टर का जमाना है प्यारे, फिल्टर का जमाना है, और इस फिल्टर के पीछे भागेगा तो NEET कैसे निकालेगा। तो उम्मीद है मैंने जो बातें आपको बताई होगी और जो मैंने आपको ये दो इंपॉर्टेंट सी बातें बताई, ओवर थिंकिंग और मोबाइल Distraction, और इनका जो सॉल्यूशन बताया, इन सॉल्यूशन पे आप काम जरूर करोगे और जल्द ही आने वाले समय में, मतलब अगर आपकी ये दोनों प्रॉब्लम थी तो आने वाले 20 से 25, मुझे पता है सबकी प्रॉब्लम है, तुम्हारी क्या सबकी प्रॉब्लम है, ठीक है, तो आने वाले 20 दिनों के अंदर अंदर इसका सॉल्यूशन और इससे बहुत बढ़िया तरीके से आप बाहर भी आ जाओगे। तो अगर आप इस चीज के लिए तैयार हो और अगर आप इस Distraction से पार पा सकते हो तो नीचे एक बार कमेंट जरूर करना कि हाँ सर, हैशटैग हम तैयार है, हम तैयार है NEET 2023 के लिए, हम तैयार है जेई के लिए, हम तैयार है हर वो बड़ी एग्जाम फोड़ने के लिए जो हमारे भविष्य को सुनहरा बना सके। All the best, thank you.